अगर कहीं पर ऐसा लगता है कि आपका प्रोपरटी मेंpetto होने वाला ज razón हो मेनत पैसा तो आज का वीडियो जो है वह पूराके शाल कूंअ करना। वो इसलिए ताकि लोगों का काम आसान बने लोगों का property buying में experience अच्छा हो और लोगों को जादा से जादा information मिलने के बाद कर एक जगे पे उनका पैसा invest हो और उनके सब कोई fraud ना हो लेकिन अभी भी market में frauds हो रहे हैं और इसी frauds से बचाने के लिए आज का ये वीडियो जो है आपके साथ share कर रहा हूं जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि exactly fraud कैसे हो सकता है और जिससे आप कैसे बच सकते हैं जिहां दोस्तों आज की डेट में रेरा आ चुका है जिस वज़े से काफी सारे builders और developers को जो है उन्होंने regulate कर दिया correct कर दिया जिस वज़े से fraud का जो सिलसिला है वो काफी कम हो चुका है लेकिन अभी भी market में कुछ लोग ऐसा है जो जान गुच कर ये सोच से जो है market में हुतर है कि लोगों के साथ fraud करेंगे और पैसे ऐसे ही एट लेंगे ऐसा मैं इसलिए बोल रहा हूं कि already हमारे subscriber के साथ ये हो चुका है उन्होंने वाया वाया किसी के थू कई पर investment किया और बाद में प्रॉपर्टी उनके हाथ में आई ही नहीं फिर उन्होंने मुझे कई से जो है contact किया और मुझे अपनी बात बताई खेर उनको जो help करनी थी मैं मेरे सबसे करी रहा हूं लेकिन मैं इससे better क्या कर सकता हूं तो आप लोगों को बता सकता हूं कि ऐसे fraud जो आपके साथ हो सकते और इसे कैसे हम बच सकते हैं देखिए ऐसा majority मार्केट में अभी जो ब्रैंड्स है जो builders है उनको सभी को अच्छा ही काम करना है लेकिन हमें पहले समझ में आना चाहिए कि हमारे साथ fraud हुआ है या नहीं जी हां दोस्तों काफी लोगों को end त मिस गाइडन्स हो गया लेकिन प्रॉपर्टी आपको मिल रही है कहीं से उसने अपसे थोड़े से चार्जे जादा ले लिए कहीं पर कुछ हो गया प्रजेशन डिले हो गया टाइम पर कमिट्मेंट्स फूलफिल नहीं हुए तो यह फ्रॉड में नहीं आता है यह मिस कम्मि तो लेकिन आपको प्रॉपर्टी दी नहीं जाती और ऐसे आज की डेट में भी हो रहे हैं लेकिन यह फ्रॉड होता कैसे है तो यह फ्रॉड ऐसे होता जब हमारे पास लैग अप नॉलेज होता है तब होता है ओलड़ी गवर्मेंट ने जो डिने लांज कर दिए तो तो रि पहले ऐसा होता था कि अगर आपका फ्रॉड होता है तो आपको नॉमल कोड में जाना पड़ता था और कोड के तूर पिर आपको जो है कई सारे चक्कर काटने पड़ते थे लेकिन प्रॉपर्टी की जो कंपलेंट्स हो दी थी वह इसली सॉट आउट हो सके इसलिए गवर्में और काईदे बनाए उसमें से सब अच्छे काईदे दो थे एक जो भी ब्रोकर्स और एजन्ट हैं उनको जो अपना रेरा नंबर जो है ऑथराइस करना पड़ा रेरा से लेना पड़ा और दूसरा था विल्डर्स और डेवलपर्स जो भी प्रोजेक्स करेंगे उनको भी जो और लेका है तो जो एजन्ट ब्रोकर यह फिर चैनल पार्टनर का नंबर होता है वह अ से शुरू होता है यानि कि एजन्ट और कोई प्रोजिक्स का अगर नंबर होता है वह फिसे शूरू होता है तो क Anime पर भी ऐसा भी देखा गया है कि प्रॉपरटि जो एख वौ रज कुछ भी details check नहीं करते वो सिब रेरा नंबर देखके मान लेते कि ये property leager है तो कहीं पर भी अगर रेरा नंबर आपको मिलता है तो वो P से शुरू होता तो प्रोजेक्ट का होता है A से शुरू होता है तो अचेंट का होता है उसमें जो भी banking details आपको मिलेगी, उसी जो भी company की details आपको मिलेगी, उसी company के नाम पर आपको payment करना है, उसी account के नाम पर जो आपको payment करना है, example, अगर मेरा project का नाम है property coverage और company का नाम है property coverage infrastructure, तो मुझे RERA को एक account देना पड़ता है, जो property coverage इस project का होगा, लेकिन उसको handle property coverage infrastructure तो उसी project के लिए जो dedicated account होगा, उसी account के नाम से आपको payment करना होता है, और उसके through अगर आप payment करते हो, तो काफी safe और सिकर होगा, because कुछ भी issues आते हैं, तो RERA में आप वो complaint कर सकते हैं, लेकिन इसके out of the box अगर कोई accounts आपके पास आता है, तो definitely वो RERA नंबर fake हो सकता है, या फिर वहाँ पर आपको कुछ misguide किया जा सकता है, वैसे इसमें देखा गया है कि जो भी maximum frauds होता है, वो cash के through होते, यहां दोस्तों जब हम property देखने जाता है, तो जो सामने person होता है, वो majority time आपको cash की ही demand करता है, और हो हमेशा यही बताता है, कि आप cash payment इतना करोगे, तो definitely म मैं आपके लिए pricing और कम करवा सकता हूँ, तो इसमें problem क्या आती है, जब आप cash देते हो, तो उसका कोई evidence नहीं रहता है, तो कभी भी अगर कोई भी property of choice करते हो, तो make sure करना हो, रेरा रजिस्टर्ड हो, उसका रेरा नंबर हो, रेरा में जो banking account की details है, उसी नाम से आप check बना और check के through ही आप payment करो, कोई बीच में agent, CPS, कोई भी XYZ person आता है, वो बोलता है कि आप मुझे पैसे दीजिए, मैं आपको property खरीद वाके देता हूँ, तो ऐसा करने का कोई जरूत नहीं है, आप उन्हें जो है, शुद्ध भाशा में राम राम कह सकते हैं, और अपना रस्ता आप सकते हैं, विकास यह आपके लिए ज़्यादा जरूरी होगा, लेकिन ऐसे भी कुछ प्रोजेक्ट होते हैं, जो authorized होते हैं, और लेकिन उसको रेरा registration mandate नहीं होता है, for example, 500 meter के अंदर जो छोटे-छोटे plots होता है, 1500, 200 meter, 300 meter, उनको रेरा compulsory नहीं होता है, लेकिन वो प्रो वैसे, trend नए जमाने का है, social media का है, videos का, YouTube का, Instagram का है, कोई भी वीडियो अगर हम देखते हैं, फिर चाहिए वो Instagram पे हो, Facebook पे हो, या फिर YouTube पे हो, कभी ऐसे बड़े offers दिखाई जाता है, कि कम से कम पैसने, बड़ा flat मिलेगा, ये offer मिलेगा, वो offer मिलेगा, limited flat है, तो कोई भी जल्ध बाजी करने की जरूरत नहीं है, मैं एक चीज़ पर बिलिव करता हूँ, आला कि कुछ लोगों को ऐसे लगएगा, कि क्या बाते चल रही है, लेकिन में पर बिलिव करता हूँ, कि मेरे नसीब में अगर लिखा और लकिल में अगर लिखा है ना, तो उसे कोई में कर रहा हूं यह थोड़ा सा समझना जरूर है और मैं यह इसलिए नहीं बता रहा कि मुझे खुद को लीड्स के जरूरत है बॉस मेरा कोई जनरेशन का काम नहीं है यह प्रॉपर्टी कवरेज जो यूटूब चैनल है इसमें ना तो मैं कस्टमर्स को बुलाता हूं ना तो मैं कमपल सरी मैं उस वीडियो में देता हूं डिस्क्रिप्शन में देता हूं तो एक बार जो है उस प्रोजेक के प्रॉपर डॉक्यमेंट शेक कर लीजिए क्योंकि यह बहुत जरूरी है जब आपके साथ कुछ भी प्रॉब्लम्स आते ना तो एक भी मार्केट में आपको बं आने के लिए है वैसे नवी मुंबई का मार्केट तो अच्छा है आसपास के लोकेशन के मार्केट अच्छे मार्केट में कई सारे अच्छे ब्रैंड जो काफी जैन्यून तरीके से जो है वो काम कर रहे है और काफी लोगों को इससे पहले रिलेस्ट में फाइदा भी करना ताकि ऐसा वीडियो अगर अप्लोड करूं तो उसका नॉटिफिकेशन आपको मिल सके मैं आपसे मिलते रहूंगा ऐसे नए वीडियो के साथ तब तक के लिए जय हिल